नमस्कार, कैसे हैं आप सब? मैं और ऋचा हाजिर हैं फिर से इस सप्ताह आपके खेती से जुड़े सवालों के जवाब लेकर। सात दो आठ नौ शून्य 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 नौ शून्य शून्य अपनों से पूछो पर।
भाई हम तो बहुत खुश हैं आप सबसे मिलकर। और बताइए, खेती बाड़ी कैसी चल रही है? आपने कौन सी फसल बोई है, इसकी जानकारी कमेंट बॉक्स में देना ना भूलें और साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें।
किसान भाइयों, आप कार्यक्रम सुनते सुनते अपना सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं प्ले स्टोर से Mera Gaon ऐप डाउनलोड करके अपनों से पूछो सेवा के जरिए। इसके अलावा सात दो आठ नौ शून्य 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 नौ शून्य शून्य पर कॉल रिकॉर्डिंग और WhatsApp मैसेज के माध्यम से भी आप अपना सवाल हमें भेज सकते हैं।
बिल्कुल अश्विन, तो इसी के साथ किसान भाइयों हम लेते हैं आज का सवाल और जानते हैं उनके जवाब जो हमें किसान साथियों और कृषि एक्सपर्ट से मिले हैं। पहला सवाल है आराम सिंह जी का संभल से। ये पूछ रहे हैं कि सरसों का पत्ता पीला पड़कर गिर रहा है, क्या उपाय करें? इस पर हमारे कृषि एक्सपर्ट ने जवाब दिया है कि लक्षण नजर आते ही 600 से 800 ग्राम मैनकोजेब यानी डाइथेन एम पैंतालीस को 250 से 300 लीटर पानी में मिलाकर प्रति एकड़ की दर से स्प्रे करें। 15 दिन बाद फिर से इसी मात्रा में फसल के अंदर स्प्रे करें। ऐसा दो से तीन बार करना जरूरी है। इससे जल्द ही आपको समस्या से निजात मिल जाएगी।
ऋचा, आराम सिंह जी की इस समस्या का समाधान तो हो गया है। अब जानते हैं हमारा अगला सवाल किसने और कहां से भेजा है। ये मिला है हमें चंदौसी से गौरव जी का। गौरव जी परेशान हैं क्योंकि उनकी गेहूं की फसल में दीमक लग गया है और उन्हें इस समस्या का हल जानना है। गौरव जी की इस समस्या का हल करते हुए हमारे साथी किसान ने जवाब दिया है कि दीमक को नष्ट करने के लिए क्लोरोफायरीफॉस नामक दवा चार लीटर प्रति हेक्टेयर मात्रा में पौधे की जड़ों में छिड़काव करने के बाद सिंचाई करें। दवा का छिड़काव पौधे के ऊपर नहीं बल्कि जड़ों की तरफ करना चाहिए। ऊपर से सिंचाई करने पर पानी के साथ यह दवा जमीन में गहराई तक पहुंचकर दीमक को मार देगी।
आराम सिंह और गौरव जी की समस्या का हल करने के बाद हमसे सवाल पूछा है अंकुर जी ने संभल से। ये जानना चाहते हैं कि इनकी गाजर की फसल में पत्ता पीला पड़ रहा है, इस समस्या से कैसे छुटकारा पाएं? 30 टन प्रति हेक्टेयर गोबर की खाद और 90 90 90 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर एनपीके बुवाई के 45 दिन के बाद बेसल खुराक के रूप में और 45 45 45 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर एनपीके डालें। 25 किलो ZnSO4 प्रति हेक्टेयर बेसल के रूप में प्रयोग करें।
इसके बाद योगेश कुमार जी पूछ रहे हैं कि सरसों की फसल को महू से कैसे बचाएं। उनकी इस समस्या का हल करते हुए हमारे साथी किसान ने कहा है कि खेत में 5.6 पीली स्टिकी ट्रैप लगाएं। सरसों के महू के पर्यावरण संतुलित प्रबंधन के लिए एक मिलीलीटर पानी की दर से डायमेथोएट या ऑक्सीडोमेटोन मिथाइल या इमिडाक्लोप्रिड का छिड़काव करें। आवश्यकता होने पर 8 से 10 दिनों के अंतराल पर दोबारा छिड़काव करें। ऋचा, ये तो हो गया योगेश जी की समस्या का समाधान। अब बताओ, तुम्हारे पास अगला सवाल किसका है?
अश्विन, कनक लाल जी पटना से पूछ रहे हैं, गेंदे का फूल कब लगाना चाहिए? कृषि एक्सपर्ट ने इस प्रश्न पर राय दी है कि खरीफ सीजन में गेंदे की रोपाई आमतौर पर जून जुलाई के महीने में करते हैं, लेकिन जहां पानी की उपलब्धता है वे किसान अगस्त तक कर सकते हैं। अक्टूबर से फरवरी तक फूलने का समय आ जाता है, यानी नवरात्रा और दीपावली पर फूलों की आवक आ जाती है। इसकी खेती सर्दी, गर्मी एवं वर्षा तीनों मौसम में की जा सकती है।
चंदौसी से राहुल जी पूछ रहे हैं कि धान में ताड़े के लिए क्या करें। इस पर कृषि एक्सपर्ट का कहना है कि नीम के बीज की गिरी के अर्क का छिड़काव तना बेधक को नियंत्रित करता है। फसल पर क्लोरोपाइरीफॉस 20 ईसी 1250 मिली प्रति हेक्टेयर का छिड़काव करें।
बहुत खूब, राहुल जी को तो उनकी समस्या का समाधान मैसेज के जरिए मिल गया है। आप भी इसी तरह से Mera Gaon ऐप या 7289000900 पर कॉल रिकॉर्डिंग के जरिए अपना सवाल किसान नेटवर्क को भेज सकते हैं। इसके अलावा 7289000900 पर मैसेज या WhatsApp करके भी सवाल पूछ सकते हैं।
हाँ, क्योंकि किसान नेटवर्क का सिर्फ एक ही मकसद है, किसानों की समस्याओं का समाधान करना। अब आप सवाल टाइप करें और इसी के साथ हम आपको बताते हैं अगला सवाल किसने और कहां से पूछा है।
पवन सैनी जी संभल से पूछ रहे हैं कि टमाटर का कौन सा बीज डालें जिसकी पैदावार अच्छी हो और पौधा कब डालें।
इनका जवाब देते हुए हमारे साथी किसान ने कहा है कि अर्का रक्षक टमाटर की एक उच्च उपज देने वाली और रोग प्रतिरोधक किस्म है। अर्का रक्षक टमाटर की प्रति पौधा 19 किलोग्राम उपज देती है और उन्होंने ये भी बताया है कि टमाटर की खेती पूरे वर्ष भर की जा सकती है।
पवन जी के बाद हमें सवाल पूछा है शैलेंद्र जी ने संभल से। ये जानना चाहते हैं कि पीली सरसों में दाना मोटा करने का उपाय, और इन्हीं की समस्या का हल हमें मिला है कृषि एक्सपर्ट से। इनका कहना है कि पीली सरसों में दाना मोटा करने के लिए सिंचित क्षेत्रों में 80 किलोग्राम नाइट्रोजन, 40 किलोग्राम फास्फेट एवं 40 किलोग्राम पोटैश प्रति हेक्टेयर देना चाहिए। फॉस्फेट का प्रयोग एसएसपी के रूप में अधिक लाभदायक होता है क्योंकि इसमें 12% गंधक की पूर्ति हो जाती है।
पहले एफ वाई एम 50 किलोग्राम और नीम केक 100 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर के हिसाब से डालें।
दोस्तों, इसी तरह सवाल पूछते जाएं और आपको मिलता रहेगा आपकी परेशानी का हल। अब फटाफट से लेते हैं अगला सवाल किशन जी का, जो कि है मुरादाबाद से। ये गोभी की खेती करते हैं और जानना चाहते हैं कि गोभी में नीलापन आ रहा है, क्या करें। और उनके इस सवाल का जवाब दिया है हमारे कृषि एक्सपर्ट ने।
जब गोभी का फूल निकलने की अवस्था में हो तो बायर कंपनी का नेटिवो 15 ग्राम प्रति टंकी की दर से छिड़काव करें।
अमन अली जी पटना से पूछ रहे हैं कि ऐसी टेक्निक बताएँ जिसमें मक्का का पेड़ अच्छे से ग्रो हो। उनके इस सवाल का जवाब दिया है हमारे कृषि एक्सपर्ट ने। उन्होंने कहा है कि भूमि तैयार करते समय पाँच से आठ टन अच्छी तरह सड़ी हुई गोबर की खाद खेत में मिलानी चाहिए तथा भूमि परीक्षण उपरांत जहाँ जस्ते की कमी हो, वहाँ 25 किलो जिंक सल्फेट वर्षा के पूर्व डालना चाहिए। मक्का की खेती के दौरान खाद व उर्वरक की सही विधि अपनाने से मक्का की वृद्धि और उत्पादन दोनों को ही फ़ायदा होता है।
धर्मवीर जी जानना चाहते हैं उनकी आलू की फ़सल पिचासी दिन की हो गई है, उन्हें पानी कब कब देना चाहिए। उनकी इस परेशानी को हल किया है हमारे साथी किसान ने और सुझाव दिया है कि सिंचाई के बीच 20 दिन से ज़्यादा का अंतर ना रखें। खुदाई के 10 दिन पूर्व सिंचाई बंद कर दें। ऐसा करने से खुदाई के समय कंद स्वच्छ निकलेंगे। ध्यान रखें प्रत्येक सिंचाई में आधी नाली तक ही पानी दें ताकि शेष भाग रिसाव द्वारा जमा हो जाए। किसान भाइयों, इसी तरह से आप अपनी खेती बाड़ी से जुड़ा किसी भी सवाल के लिए प्ले स्टोर से डाउनलोड करें Mera Gaon ऐप और अपनों से पूछो के जरिए साझा करें अपना सवाल। इसी के साथ सात दो आठ नौ शून्य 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 नौ शून्य शून्य पर कॉल रिकॉर्डिंग और मैसेज या WhatsApp के जरिए पूछें अपना सवाल और आपको मिलेगा गारंटीड जवाब।
किसान भाइयों, इसी के साथ वक्त हो गया है आपसे विदा लेने का। आपको हमारा आज का प्रोग्राम पसंद आया हो तो इसे लाइक और अपनों संग शेयर ज़रूर करें।
और वीडियो के नीचे बेल बटन को दबाना ना भूलें, जिससे आपको हमारे हर वीडियो की अपडेट मिले। इसी के साथ मुझे और अश्विन को दीजिए इजाजत। बुधवार को फिर से होगी आपसे मुलाकात। तब तक के लिए रखिए अपना ख्याल। नमस्कार। हेलो किसान भाइयों, मैं हूँ ऋचा निगम।
और मैं हूँ अश्विन शर्मा।
हमारा ये यूट्यूब चैनल अपनों से पूछो स्पेशली किसानों के लिए डेडिकेट है।
जी बिल्कुल, क्योंकि हमारे किसान नेटवर्क ने चलाई है एक ऐसी कैंपेन जिसमें बात होगी किसानों की समस्याओं की और उनके समाधान की।
अब देखो, हर रोज कोई ना कोई प्रॉब्लम तो आती है। कब समझ नहीं आता फसल को बोने के लिए कौन सा बीज सबसे बेहतर रहेगा जिससे ज्यादा मात्रा में उपज हो। फसल में सिंचाई कब कब करें, फिर फसल को रोग की चिंता सताने लगती है।
और फ़सल जब पककर तैयार हो जाए तो उसे कहाँ स्टोर करे, कहाँ बेचे, मंडी में भाव क्या चल रहा है, ये सब किसानों के रोज़मर्रा के सवाल होते हैं, जो किसी न किसी रूप में उन्हें परेशान करते रहते हैं।
अब बताओ, हमारे किसान भाई अपनी खेती पर ध्यान दें या बस इन सवालों की गुत्थी सुलझाते रहें।
इसीलिए किसान नेटवर्क ने जिम्मा लिया है आपके सवालों की गठड़ी में से रोज कुछ सवाल लेकर उन्हें हल करने का।
अब आप सोच रहे होंगे कि हमें कैसे पता कि आप आज किस समस्या से घिरे हैं। अरे, आपके तक पहुंचने के लिए हमने बेहतरीन हल निकाला है अपनों से पूछो के जरिए।
अब हमारे किसान भाई प्ले स्टोर पर जाकर Mera Gaon ऐप डाउनलोड करें। वहां अपनों से पूछो के जरिए भेजे अपना सवाल। इसी के साथ जिन लोगों के पास स्मार्टफोन नहीं है उनके लिए हमने कॉल के माध्यम से भी सवाल पूछने की सुविधा दी है। 7289000900 पर फोन करें, अपनी भाषा का चुनाव करें, बीप के बाद रिकॉर्ड करें अपना सवाल। ये तरीका भी सवाल पूछने का बहुत लोग आसान है, जो हमारे किसानों को काफ़ी पसंद आ रहा है।